और वो ये भी जानता है कि वो हमारे पास है।
हेलो, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं अनुष्का त्यागी। माइथोलॉजिकल एस्पेक्ट्स और वीएफएक्स का बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या होता है, यह हमें Ayan Mukerji की फिल्म brahmastra देखने के बाद पता चला। तो वहीं ओम राउत के आदि पुरुष देखने के बाद माइथोलॉजी और वीएफएक्स कैसे मिसमैच कपल की तरह है दोस्तों, ये भी पता चला। खैर, हम brahmastra पर फोकस करते हैं जिसका अभी दूसरा पार्ट आने वाला है। वैसे दोस्तों, अब फिल्म को लेकर अब मार्केट में कई सारी थ्योरीज आ रही हैं, क्योंकि इस फिल्म का एक कॉन्सेप्ट आर्ट जब से रिलीज हुआ है तब से लोग दिमाग को काम पर लगा चुके हैं। वैसे एक थ्योरी ये भी हो सकती है कि brahmastra 2 ये शिव के पिता देव पर बनने वाली है, तो देव से हम इसे ब्रह्मदेव के तौर पर भी कंसिडर कर सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो कॉन्सेप्ट आर्ट के मुताबिक जहां पर बहुत सारे अस्त्रों के साथ शिवा देव पर अटैक करता है, वो इसलिए भी हो सकता है ताकि वो देव का अहंकार खत्म कर सके। वही ब्रह्मदेव को पांचवा सिर जब मिला था तब उनका अहंकार बढ़ चुका था, उन्हें लगा कि वही दुनिया में सबसे पावरफुल है, तो इसी अहंकार को खत्म करने के लिए शिव ने उनका पांचवा सिर उड़ा दिया, यानी उनके अहंकार को खत्म कर दिया। अब यहाँ भी अहंकार खत्म होगा, पर कॉन्सेप्ट आर्ट में हमें कोई पांचवा सिर देखने को नहीं मिल रहा दोस्तों। और दूसरी बात बता दें कि देव के हाथ में त्रिशूल है जो भगवान शिव का अस्त्र है। वैसे brahmastra का मतलब होता है ब्रह्म प्लस अस्त्र, जिसे ब्रह्मदेव ने ही क्रिएट किया, जो सबसे पावरफुल है और जो ब्रह्मदेव को ही खत्म कर सकता है। तो दोस्तों, वो देव brahmastra यानी पावर्स पाने के लिए बहुत ज्यादा एम्बिशियस हो जाए और अहंकार और एम्बिशन लालच एक साथ आ जाए, इसका मतलब इंसान हीरो से विलन बन जाएगा, जिसकी वजह से अमृता देव को छोड़कर चली जाएगी। पर दोस्तों, brahmastra पाने का लालच देव के अंदर खुद ब खुद आएगा या कोई और उसे भर देगा जो असली मास्टरमाइंड है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। पर उस मास्टरमाइंड के खेल से देव भी अनजान होगा और अमृता भी। दूसरा मोशन पोस्टर जो है जिसमें अमृता देव को रोकने की कोशिश करती है दोस्तों, वो इसलिए भी हो सकता है ताकि देव उस मास्टरमाइंड से लड़े ना और या फिर उस मास्टरमाइंड का मकसद पूरा करने ना जाए। वैसे दोस्तों, जो मास्टरमाइंड है जिसने देव के जरिए brahmastra पाने की कोशिश की होगी, जो उसका इस्तेमाल कर रहा होगा, उसके बारे में देव जान चुका होगा। और कहते हैं ना, सिस्टम में रहकर सिस्टम को सही करना, जो हमें सलमान खान की फिल्म किक में देखने को मिला था दोस्तों, कि किस तरह से वो पुलिस डिपार्टमेंट में रहकर पुलिस डिपार्टमेंट को ही करप्शन की दुनिया से रूबरू कराते हैं। और ट्रिपल आर में रामचरण भी सिस्टम में रहकर सिस्टम को सुधारने या खत्म करने की कोशिश करते हैं। और इसी तरह जो लास्ट कॉन्सेप्ट आर्ट आता है दोस्तों, वहां पर देव त्रिशूल लेकर उस मास्टरमाइंड के असली मकसद को जानकर उसे खत्म करने जाएगा। और वहां जाने के बाद वो मास्टरमाइंड देव को खत्म करता है या वो जिंदा रहता है, इसका पता अमृता को नहीं होगा। तो दोस्तों, ऐसे अनगिनत सवाल हैं, सीक्रेट्स हैं जो अनफोल्ड होने बाकी हैं और वो brahmastra 2 के आने के बाद ही पता चलेगा। अब आपका इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारी आज की राइटर है तृप्ति।